Welcome my dear student, आपका स्वागत है।
Class 7 Maths NCERT exercise 1.4। Today we will discuss division of integers. पूर्णांकों का विभाजन कैसे करते हैं, इसके संबंध में कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं that we will solve, उनका हम हल निकालेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है evaluate of each of the following, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मूल्यांकन कीजिए। कैसे करेंगे? आपको माइनस थर्टी को डिवाइड करना है टेन से। अभी हमने आपको पढ़ा था मल्टीप्लिकेशन में कि माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करने पे प्लस आता है, माइनस को प्लस से मल्टीप्लाई करने पे माइनस आता है और प्लस को प्लस से मल्टीप्लाई करने पे प्लस आता है। अब हम कर रहे हैं डिवीजन। डिवीजन में क्या होता है, माइनस को, ठीक है, किसी भी संख्या को अगर हम माइनस की संख्या को माइनस से डिवाइड करते हैं तो माइनस आएगा। किसी भी संख्या को minus divide by plus is minus, ठीक है, plus divide by minus is minus, ठीक है, minus divide by minus is plus, plus divide by plus is plus, ठीक है। ये नियम आपको याद रखने हैं। यहाँ माइनस थ्री को डिवाइड करता है माइनस टेन में, तो थर्टी को टेन से भाग देंगे तो आएगा थ्री। तो क्या आएगा? थ्री माइनस का आएगा, क्योंकि एक माइनस का है एक प्लस का है। Minus divide by plus is divided by minus, तो माइनस का थ्री आ जाएगा, ठीक है, इसका उत्तर आएगा माइनस का थ्री। यहाँ fifty is divided by minus five, हमने आपको कहा था कि माइनस की संख्या से प्लस की संख्या को डिवाइड करने पे माइनस आता है, ठीक है, तो ये आ जाएगा ten, minus ten, correct. Minus thirty six divide by minus nine, अभी हमने आपको बताया था कि माइनस को माइनस से डिवाइड करने पर, ठीक है, माइनस को माइनस से डिवाइड करने पे क्या आता है? प्लस, तो यहाँ क्या आ जाएगा? प्लस आ जाएगा, प्लस फोर, ठीक है, तो यहाँ क्या आएगा? माइनस छत्तीस, क्यों कि प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस आ जाएगा, और यहाँ माइनस छत्तीस है, यहाँ माइनस लाना है तो ये जीरो बचेगा, तो प्लस फोर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ क्या है, माइनस फोर्टी नाइन को डिवाइड करना है प्लस के फोर्टी नाइन से। हमने आपको बताया था कि माइनस को प्लस से डिवाइड करना होता है, माइनस को डिवाइड बाय प्लस तो क्या आएगा? माइनस, या माइनस आ जाएगा, कितना आ जाएगा?
वन, माइनस वन आएगा, ठीक है। प्लस को माइनस से डिवाइड कर रहे हैं तो यहाँ कितना आ जाएगा? फोर्टी नाइन, और यहाँ कुछ नहीं बचेगा, जीरो बचेगा। तो इसका आंसर आ जाएगा minus one. Clear? Question two, evaluate each of the following, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मूल्यांकन कीजिए। देखिए क्या है, थर्टीन डिवाइड बाई, पहले इसको हल कर लीजिए, माइनस टू में जोड़िए एक, माइनस टू में एक जोड़ना है तो कैसा कितना आएगा, माइनस टू ज्यादा है और ये प्लस का एक है, माइनस का दो है, तो रिजल्ट क्या आएगा, माइनस वन। माइनस दो में एक जोड़ेंगे तो माइनस वन आ जाएगा। तो ये तेरह में भाग देना है माइनस वन का, और जब माइनस का भाग प्लस वाली संख्या में देंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, माइनस आएगा। ठीक है, कितनी बार भाग जाएगा, थर्टीन बार। माइनस थर्टीन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का थर्टीन हो जाएगा और यहाँ पर जीरो बच जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, माइनस थर्टीन। यहाँ पर क्या है, जीरो को भाग देना है माइनस बारह से। अब जीरो के अंदर किसी संख्या का भाग दे लो आप, जीरो ही आएगा, प्लस माइनस का कोई सवाल नहीं उठता है। ठीक है, इसीलिए यहां पर ये जीरो आ गया है। रिजल्ट क्या आएगा, जीरो में भाग देना है माइनस बारह का, तो रिजल्ट क्या आएगा, जीरो, तो रिजल्ट आ जाएगा जीरो। ओके, अब देखिए minus thirteen, minus thirty one में भाग देना है किसका, पहले इसको हल कर लो। ये क्या है, minus thirty plus minus one, minus thirty में जोड़ना है माइनस वन, तो जब माइनस माइनस को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, माइनस ही आएगा और जुड़ जाएंगे थर्टी वन। ठीक है, माइनस थर्टी में माइनस वन जोड़ा तो माइनस थर्टी वन हो गया। तो माइनस थर्टी में किसका भाग देंगे, माइनस थर्टी वन का। इसका रिजल्ट भी क्या है, माइनस थर्टी है। इसको जोड़ दिया हमने तो माइनस थर्टी वन आया और ये थर्टी वन पहले से है, तो माइनस थर्टी वन में माइनस थर्टी वन का भाग देंगे तो माइनस में माइनस का भाग देंगे, डिवाइड करेंगे तो प्लस में आएगा रिजल्ट, कितना आएगा, वन। तो ये माइनस को थर्टी वन हो जाएगा, बचेगा जीरो, यानी रिजल्ट आपका क्या आ गया, प्लस को या लिखो या ना लिखो, ये वन रिजल्ट आ गया। ठीक है, वन। यहां क्या है, पहले माइनस थर्टी सिक्स को डिवाइड करना है बारह से। बारह किसके? प्लस के हैं, यह निशान नहीं है, इसका मतलब प्लस का हुआ। अब माइनस को डिवाइड प्लस से करेंगे तो क्या आएगा? माइनस आएगा। तो माइनस कितना आएगा? थ्री आएगा। माइनस थ्री को प्लस से मल्टी माइनस थ्री को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? माइनस थ्री, टी सिक्स, बचेगा क्या? जीरो। तो ये आ गया माइनस थ्री। अब माइनस थ्री को डिवाइड करना है किससे? प्लस के थ्री से, ठीक है। जब माइनस थ्री को प्लस के थ्री से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो क्या रिजल्ट आएगा? माइनस को प्लस से डिवाइड करेंगे तो माइनस आएगा। जहां एक प्लस और एक माइनस आ गया तो रिजल्ट माइनस आएगा, जहां दोनों प्लस आ गए तो रिजल्ट प्लस आएगा, जो दोनों माइनस आ गए तो रिजल्ट प्लस आएगा, ठीक है, ये हुआ। तो देखिए minus one, minus one multiplied with three, तो ये माइनस थ्री हो जाएगा, रिजल्ट आ जाएगा जीरो। तो this is the answer, clear. अब आप देखिए यहां पर, यहां पर माइनस सिक्स को प्लस फाइव जोड़ना है। पहले आपको, पहले आपको माइनस सिक्स में जोड़ना है फाइव, ठीक है। माइनस में माइनस जोड़ेंगे तो जुड़ जाएगा, लेकिन प्लस है, ये माइनस का प्लस है तो ज्यादा किसका है? माइनस का है, तो बचेगा कितना? रिजल्ट निकलेगा एक। तो इसका, इसकी वैल्यू कितनी होगी यहां तक? एक हो गई। यहां माइनस टू में प्लस करना है एक, प्लस करना है तो माइनस वाला ज्यादा है तो माइनस का एक हो गया। माइनस टू में प्लस का एक जोड़ेंगे तो माइनस वन आएगा। यह भी माइनस वन है, यह भी माइनस वन है, दोनों, ठीक है। तो ये, ये भी माइनस वन हो गया और ये भी माइनस वन है। अब इसको भाग देना है, यानी माइनस वन में भाग देना है माइनस वन का। तो जब हमने आपको बताया था कि माइनस में माइनस का भाग देने पे क्या आएगा? प्लस आएगा। तो प्लस कितना आएगा? वन। तो ये प्लस वन और माइनस वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? माइनस वन, बीच में जीरो, तो रिजल्ट क्या आएगा? वन। प्लस है, इसका मतलब आप लिखो या नहीं लिखो रिजल्ट आ गया one. Clear?
Thank you my dear student. Please like and subscribe.